आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, तो हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि find the ratio of a straight line two x plus three y minus twenty is equals to zero, divide the line joining points two comma three and two comma ten. ठीक है, तो हमें बताना है एक रेशियो की एक straight line है हमारे पास two x plus three y minus twenty is equals to zero, right. तो इसको एक लाइन जो है टू कॉमा थ्री और टू कॉमा टेन से पास होने वाली एक लाइन जो है वो डिवाइड कर रही है, वो किस रेशियो में इस straight line को डिवाइड करेगी हमें ये बताना है। तो यहाँ से अगर हम देखें तो हमारे पास पॉइंट है two comma three and two comma ten, right. तो यहाँ से अगर हम देखें तो टू दोनों में ही है, राइट, टू दोनों में है, तो टू यानी हमारे पास एक लाइन होगी, कैसी लाइन हमारी हो सकती है, इससे जाने पास होने वाली लाइन क्या हो जाएगी, अकर, यहाँ पे हम लिखेंगे occur, occur on the line, on the line x is equals to two. तो हमारी एक लाइन हो सकती है x is equals to two, क्योंकि दो, देखो ये वाले पॉइंट में भी टू है, ये वाले पॉइंट में भी टू है, तो एक लाइन हमारी x is equals to two हो सकती है, राइट। अब x is equals to two है और इससे पास हो रही है, मतलब इसे सेटिस्फाई करेगी, राइट। तो यहाँ से हम y की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे सेटिस्फाई करेगी तो two into two plus three y minus twenty is equals to क्या है, जीरो है, राइट। तो यहाँ से हो जाएगा three y is equals to twenty minus four, that is three y is equals to sixteen. तो y हमारा क्या आ जाएगा, सिक्सटीन बाई थ्री, राइट। तो x अपना टू आ रहा है, y अपना क्या, जब x हमारा टू जो है इस लाइन को सेटिस्फाई करेगा तो y क्या आ रहा है, सिक्सटीन बाई थ्री, ठीक है। x to constant है, ठीक है, और हमारा ये पॉइंट क्या है, एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो अब हमने y निकाल लिया तो हम यहाँ से रेशियो का फॉर्मूला आराम से निकाल सकते हैं, राइट। रेशियो हमारा क्या हो जाएगा, रेशियो हमारा हो जाएगा लाइन को डिवाइड करने वाला y minus Y one upon ये क्या हो जाएगा y two minus y one. इसको ऐसे लिख सकते हैं y minus y one ratio y two minus y one, y two minus y, right, y two minus y, यहाँ वाई वन नहीं होगा, ये वाई टू माइनस वाई है, ये हमारा रेशियो है, ठीक, because x is equals to two क्या है, कांस्टेंट है, राइट, ठीक है। तो यहाँ से रेशियो अपना क्या आ जाएगा, रेशियो इज इक्वल्स टू ये हो जाएगा हमारे पास, रेशियो इज इक्वल्स टू ये वैल्यू आ जाएगी, देखो y, y is हमने निकाला सिक्सटीन बाई थ्री, राइट। तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा sixteen by three minus y one. देखो पहले पॉइंट का वाई वन है हमारे पास थ्री, राइट, और रेशियो में ये क्या आ जाएगा y two, y two is हमारा ten, ten minus y is sixteen by three, ठीक है। तो इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्सटीन माइनस थ्री, थ्री ज़ा नाइन बाई थ्री, और रेशियो को हम डिवाइड फॉर्म में लिखते हैं, राइट। तो ये हो जाएगा टेन थ्री ज़ा thirty minus sixteen by three, तो दोनों में ही डिनोमिनेटर थ्री है, थ्री थ्री कैंसिल आउट हो गया, ये हमारे पास आ जाएगा sixteen minus nine is seven, ठीक है, seven divided by thirty minus sixteen is fourteen, तो सेवन वन ज़ा सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो दैट इज वन बाई टू। तो रेशियो फॉर्म में लिखे वन बाई टू को तो वन रेशियो टू, तो ये किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है, लाइन वन रेशियो टू में डिवाइड कर रहा है इस straight line को, ठीक है। तो यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।